उत्तर दिशा में एक चित्रकूट राज्य है जो जंगल पहाड़ों से घिरा हुआ है। चित्रकूट राज्य में रहने वाले एक विश्वास के साथ रहते हैं। उनका विश्वास उत्तर पहाड़ के जंगल में एक मायावी अजगरनी रहती है। वह अपनी मायावी शक्ति से उत्तर पर्वतीय पहाड़ को ऐसे घेर के रखी है ताकि चित्रकूट राज्य में उत्तर सीमांत में कोई भी शत्रु आक्रमण न कर सके। वो लोग कहते हैं,
वह मायावी अजगरनी अपनी शक्ति से आफत विपत मुसीबत से रक्षा करती आ रही है कई वर्षों से। सचमुच देवी है वो।
देवी नहीं तो क्या, कभी मनुष्य का रूप लेकर, कभी जीव जंतु का रूप लेकर हमारे राज्य की हमेशा रक्षा करती है।
लेकिन जिसे कभी देखा ही नहीं उस पे विश्वास कैसे करूं? ठीक बोल रहे हो, मैं भी नहीं देखा हूं, लेकिन मनुष्यों का इतने वर्षों का विश्वास तो फिर कैसे न माने। ठीक है, जब आप मान रहे हैं तो मैं जरूर सुनूंगा आपकी बात। तो मैं चलता हूँ। ठीक है बेटा, ठीक से जाना और जल्दी वापस आना। उसके बाद चित्रसर अपने पिता की अनुमति लेकर शिकार करने के लिए निकल पड़ा। पूरे जंगल में एक शिकार नहीं दिखा। दक्षिण की तरफ कोई शिकार नहीं है, इधर कोई शिकार नहीं, मैं क्यों आ गया इधर? दूर जाता हूं, उत्तर की ओर जाता हूं, उधर जरूर शिकार मिलेगा। ओए, रथ घुमाओ, उत्तर की ओर ले चलो, यहां पर जरूर शिकार मिलेंगे। तुम लोग कोई पीछे मत आना, यहीं इंतजार करो जब तक मैं वापस लौट कर नहीं आता हूं। अरे बाप रे, कितना ऊंचा पर्वत! जाता हूं, उस पहाड़ पर चढ़कर देखता हूं कि जंगल के किस तरफ जीव जंतु हैं।
अरे क्या है वहां पे? ये सब ऊपर से कुछ समझ में नहीं आ रहा है। जाता हूँ, थोड़ा पास जाकर देखता हूँ क्या। <laughs> इतना दिन इंतजार के बाद
आज मौका मिला है, आज उनकी माँ नहीं है। इसी समय
शैतान, तू फिर आया है।
आज तुम्हारी कोई शक्ति मुझे नहीं रोक सकती। हट जाओ, हट जाओ मेरे सामने से।
<laughs>
आ आ आ आ आ।
रुक जाओ, रुक जाओ, खबरदार, तुमने अगर इन बच्चों को छुआ तो मैं तुम्हें मार दूंगा।
ऐसा क्या देखता हूँ तुच्छ मानव, तेरी कितनी शक्ति है। हाँ।
<laughs>
कौन हो तुम?
मैं चित्रकूट राज्य का राजा हूँ। आप वही मायावी अजगरनी हो?
हाँ, मैं जाने से पहले तुम्हें कुछ उपहार देना चाहती हूँ। सुनो, उत्तर दिशा में पर्वत के पास एक जलाशय है। उस जलाशय के बीच में जाके डुबकी लगाना और देखना वहाँ पे एक प्रवेश द्वार है। उस प्रवेश द्वार को खोल के अंदर जाना।
ठीक है देवी। देवी की बात सुनकर चित्रसर सिंगुल पर्वत के नीचे जलाशय की ओर रवाना हुए। अंत में जलाशय आ पहुंचे। राजा देवी के बातों को सुनकर। अरे सच में यहाँ तो एक दरवाजा है। अरे यहाँ तो सोने का राज्य है। वाह!
चित्रसर, ये संपत्ति चित्रकूट राज्य की ही संपत्ति है। इतने दिन से मैं इसका देखभाल कर रही थी। अब मैं तुम्हारे ऊपर सौंप के निश्चिंत होके जा सकती हूँ। मैं चलती हूँ।
महाराज, देवी अपनी मुक्ति के लिए राजा चित्रशर को सारे धन दौलत उपहार में दे दिए। ये उसके कर्तव्य के खिलाफ है न महाराज?
जितने दिनों तक देवी सांप बनकर उस राज्य में उपस्थित थी, अपने कर्म को बखूबी निभाई, लेकिन उस देवी को श्राप से मुक्त होने पर उन्हें तुरंत जाना था स्वर्गलोक, इसलिए उस समय वह संपत्ति को छोड़कर ऐसे नहीं जा सकती थी। चित्रशर महावीर थे और वह संपत्ति चित्रकूट राज्य का ही था।